हाय गाइस, नमस्कार, क्या हाल चाल है आप सभी का? स्वागत है। कैसे हो आप लोग? हाय तनुजा, अलका, चंद्रेश, पूनम, आरती, भाई साहब कैसे हो? तनुजा, मेरे चेले, प्रिय शिष्य आशीष और गौतम। कारण मत पूछना, बतेरे कारण है। और बताओ, आज हम पढ़ेंगे बांधो ने पांव इस ठाट बंधु, आज इसको हम पढ़ने वाले हैं। अनामिका कह रही है my first class on Unacademy, बढ़िया है भाई। चलिए आज हम पढ़ेंगे निराला जी की एक कविता है, बांधो ने ठाट, बांधो ने नाव इस ठाट बंधु। यार हमने स्पेशल क्लास में एक नया बैच स्टार्ट किया है, बैच का नाम है कर्णा, बैच का नाम है कर्ण, बैच का नाम है। वेलकम गाइस, स्वागत है आप सभी का। आज हम पढ़ेंगे ram ki shakti puja। ये एक ऐसी रचना है जिसने निराला को अमर कर दिया। कालजयी रचना है साथियों ram ki shakti puja, आज हम उसको पढ़ने वाले हैं। तो स्वागत है आप सभी दोस्तों का, बड़े प्रेम से स्वागत है। आ जाइए, कैसे हो सबके सब मुझे बताओ, क्या हाल चाल है सबके? जीवन में क्या नया ताजा चल रहा है? अब हम शुरू करेंगे ram ki shakti puja, त्रिपाठी की रचना है। सबसे पहले हम इसका सारांश पढ़ लेते हैं और फिर हम इसकी पूरी कविता पर जंप करेंगे, जैसे ये कविता उसकी। सारे नोट्स लगा दिए हैं, चिंता ना करें। कोमल कह रही है मेरी पहली आ, क्लास है। कोमल भाई स्वागत है आपका। ram ki shakti puja निराला की रचना है, ये तो आपको पता ही है। अपने पूरे कलात्मक सौंदर्य के साथ अपने युग के सामाजिक सत्य से भी जुड़ती हुई एक सार्वभौमिक प्रक्रिया का बयान करती है, जिसे असत के ऊपर सत्य की विजय के लिए हर बार अपनाना पड़ेगा। स्वाधांति का पक्ष का। अब देखो ये जो कविता जब लिखी गई थी, कब लिखी गई थी? समय सन बताओ, सन बताओ चलो। ram ki shakti puja कब लिखी गई थी?
चलिए, जिन लोगों ने 1936 बताया है उन लोगों का सबका सही आंसर है। आगे बढ़ते हैं। देखो, ये जो उस समय 1936 का जो दौर था ना, उस समय क्या था, भारत में अंग्रेजों का शासन था और अंग्रेज जो असत्य का, का रूप है उस पर सत्य की विजय हमको दिखलाने लगे। यानी एक प्रकार से जो ram ki shakti puja राम रावण की कथा के साथ साथ अंग्रेज और भारतीय जनता की कथा भी है, अंग्रेज और भारतीय जनता की कथा भी है। इसलिए वो असत्य पर सत्य की विजय यहां पर बतलाते हैं। उस असत्य के खिलाफ विजय तभी हासिल हुई जब भारत की जनशक्ति नेतृत्व के साथ हो गई। भविष्य में भी जब शोषण पर आधारित व्यवस्था को बदलकर शोषण विहीन समाज बनाने का समर तेज होगा, उसकी विजय भी तभी सुनिश्चित होगी तब भारत की या किसी ऐसे समाज की, अरे रुक जा, जनशक्ति उदयमान सर्वहारा वर्ग के वैचारिक राजनीतिक नेतृत्व के साथ होगी और वर्गीय संतुलनकारी सर्वहारा पक्ष में हो जाएगा।
चलिए गाइस, ओके। जब तक शोषण जनता बड़े पूंजीपतियों, भूस्वामियों के राजनीतिक वैचारिक नेतृत्व के चुंगल में फंसी रहेगी, यानी असत्य की गोद में रहेगी, तब तक शोषण विहीन समाज बनाने वाली शक्तियों की विजय संभव नहीं। इसलिए सर्वहारा वर्ग को भी शक्ति पूजा की मौलिक कल्पना करनी पड़ती। सारी क्रांतियों का इतिहास इस बात का साक्षी है। ram ki shakti puja इसी ऐतिहासिक अनुभव को काव्यात्मक स्तर पर प्रस्तुत करती है।
संवेदनात्मक स्तर पर समाहित व सार्वभौमिक सत्य ही इस रचना को महान बनाता है। इसी तत्व की वजह से यह कविता एक इल्माही या प्रोफेटिव कविता बन जाती है। निराला की यह कविता हिंदी की सर्वश्रेष्ठ कविता में इसको माना जाता है। क्या लिख दिया है डाउट में, देख लेते हैं क्या लिखा है भाई आपने। स्वीटी जी कोई न्यूज वूज आई दी है। ugc net पास करने वाले न्यूनतम अर्हता प्राप्त करने हासिल जनरल कैटेगरी पैंतालीस अन्य। भाई मुझे इसकी जानकारी नहीं है, कब की न्यूज है ये स्वीटी, कब की न्यूज है बेटा ये, और कहाँ आई है ये न्यूज? भाई कहाँ से पढ़ी है ये न्यूज भाई, मुझे तो इसकी जानकारी है नहीं। पैंतालीस परसेंट भाई शिक्षा का इतना भी स्तर नीचे नहीं, नहीं गिरेगा।
चलिए गाइस, ओके यार, मुझे इसके बारे में जानकारी नहीं है, हम आगे बढ़ेंगे और आगे अब बढ़ते जाएंगे। अब है साथियों ram ki shakti puja। Ram ki shakti puja के बारे में और डिटेल देख लेते हैं, कब से कब हुई थी। अरे भाई हंड्रेड परसेंट फेक है, इतना कुछ सोचने की जरूरत नहीं है, हंड्रेड परसेंट फेक है। चलिए गाइस, ram ki shakti puja तेईस अक्टूबर उन्नीस सौ छत्तीस की रचना है, इस चीज को ध्यान रहे। भारत पत्र में इसकी प्रकाशित हुई, लेकिन आज दैनिक इलाहाबाद का वह अंक सुलभ नहीं है, इसलिए इस पत्रिका के मूल निकटतम पाठ के लिए अनामिका के प्रथम संस्करण में छपी उसी को ही निर्भर रहना पड़ता है। ओके, मैं उन्हीं को ब्लॉक करूंगी, मुझे लगा ये संजय जी हैं। अरे भाई साहब, ए जी ओ जी, इसमें विनय जी भी हैं, संजय जी भी हैं, इन जी जियो ये जी है फेक भी होते हैं, बहुत से जी, बहुत से जी फेक भी होते हैं। ए जी ओ जी हम ना कहेंगे, हम तो इशारों में बातें करेंगे। चलिए, अनामिका में देखो, इसका, इसका सीधा मतलब यह है कि उन्नीस तेईस अक्टूबर उन्नीस सौ छत्तीस को छपी और भारत पत्र में छपी, लेकिन वो प्रति गुम हो गई, तो इसको अनामिका में इसको छपा माना जाता है। आगे देखते हैं, ram ki shakti puja के उतने ही अनुच्छेद है जितने सरोज स्मृति में है। उन अनुच्छेदों की कुल संख्या ग्यारह है। ये प्रसंग के अनुकूल ही आकार में छोटे बड़े हैं। यह कविता तीन सौ बारह पंक्तियों की एक ऐसी लंबी कविता है जिसमें शक्ति पूजा नामक छंद का प्रयोग हुआ है। यह छंद निराला जी का अपना मौलिक छंद। देखो, अब आपसे पूछा जाएगा कि ram ki shakti puja में कौन सा छंद आया, तो ये है साथियों राम शक्ति पूजा छंद।
इसको ध्यान रखना। यह क्या है साथियों? निराला जी का ये मौलिक छंद है। ओके, चलिए, यह कविता चूंकि एक कथात्मक कविता है इसलिए संश्लिष्ट होने के साथ भी इसकी संरचना अपेक्षाकृत सरल है। इस कविता का कथानक प्राचीन काल से सर्वविख्यात राम कथा के एक अंश से है। ओके, आगे बढ़ते हैं। सर, संश्लिष्ट क्या होता है? कितने लोग संश्लिष्ट का मतलब नहीं जानते इस क्लास में? मुझे उम्मीद है कि आप hindi sahitya के विद्यार्थी हो तो संश्लिष्ट का मतलब तो जानते ही जानते होंगे। बताइए। संक्षिप्त जानते हैं, जानते हैं तो बताओ ना बेटा, फिर जानते हैं तो बताओ। छोटा संश्लेषण किया हुआ, अंकित कह रहे हैं इस चीज। और बताओ, लगाओ दिमाग, और लगाओ दिमाग। hindi sahitya के विद्यार्थियों को ये चीज तो आनी चाहिए। संश्लिष्ट का मतलब होता है इकट्ठा करना, कुछ चीजों को इकट्ठा कर देना संश्लिष्ट कहलाता है। जैसे कोई चीज अगर अलग-अलग फॉर्म में है तो उनको एक साथ करना संश्लिष्ट कहलाता है। क्या कहते हैं उसको? संश्लिष्ट कहते हैं उसको। ओके, आगे देखते हैं। कृतवासी और ram ki shakti puja में पर्याप्त भेद हैं। आपको ये चीजें पढ़नी है, ये चीजें काफी एक्स्ट्रा मैंने इन, इन नोट्सों में ऐड कर दी हैं, ये आपको सारी चीजें पढ़नी है, ये सारी चीजें पढ़नी है, ठीक है। ओके, आइए अब इसका थोड़ा सा हम इस चीज को देख लेते हैं कि ये हमसे क्या कहना चाहता है। चलिए इधर देखिए, निराला जी के सामने एक समस्या थी कि राम रावण का युद्ध वर्णन करना है और उसके समानांतर राम के भीतर समानांतरता राम के भीतर चल रही है। लड़ाई का वर्णन है, भीतर की लड़ाई है, युद्ध लड़ा जाए या ना लड़ा जाए। देखो, राम जब रावण से युद्ध लड़ने जा रहा था ना, तो राम के अंदर भी एक लड़ाई हो रही थी कि रावण से झगड़ा किया जाए या रावण से झगड़ा नहीं किया जाए। कि कई बार आदमी अंतर्द्वंद में रहता है, आपके साथ भी ऐसा होता होगा।
कई बार आप कोई काम कर रहे होंगे लेकिन आप अपने अंदर ही अंदर कोई सवाल कर रहे होंगे कि यार ये काम करना चाहिए, ये काम नहीं करना चाहिए। देखो आपको जैसा कि पता है कि राम क्या थे, एक माने सामान्य पुरुष थे, कोई अवतारी पुरुष नहीं थे राम। एक सामान्य व्यक्ति की तरह ही उन्होंने अपना जीवन जिया है। इसलिए सामान्य व्यक्ति की मनोदशा क्या होती है, उसी तरीके से राम की मनोदशा यहां पर थी कि युद्ध लड़ा जाए या युद्ध ना लड़ा जाए, लड़ने का साधन क्या हो, जीतेंगे इसमें संशय था, जीतेंगे या नहीं जीतेंगे। भाई आदमी को हमेशा अपनी जो मानव स्वभाव होता है उसमें हार और जीत की का डर होता है। संकल्प की लड़ाई राम के भीतर चल रही है। राम द्वंद्वातीत राम ने होकर द्वंद्व में फंसे राम है। देखो ये कालजयी रचना है। मुझे लगता है कि अगर ram ki shakti puja निराला नहीं लिखे होते तो निराला का आज वो कद नहीं होता जो कद होना चाहिए। बहुत ही तगड़ी रचना है निराला के जीवन। राम राम का द्वंद्व राम रावण के द्वंद्व से महत्वपूर्ण हो गया है। देखो राम और रावण का द्वंद्व का मतलब राम रावण का युद्ध, लेकिन यह राम और रावण के युद्ध से महत्वपूर्ण क्या हो गया है, राम राम का द्वंद्व। यानी राम के अंदर जो द्वंद्व चल रहा था वो द्वंद्व राम और रावण के युद्ध से भी तगड़ा हो गया था साथियों। समझ रहे हो इसको कि राम राम के अंदर जो द्वंद्व चल रहा था कहीं राम रावण के द्वंद्व से भी ज्यादा महत्वपूर्ण था। निराला के राम आधुनिक मानव हैं जो न्याय के पक्षधर होते हुए भी टूटते हैं, संशय करते हैं और अपनी नियति को कोसते हैं। जो आज के समय जो समय का जो व्यक्ति है कई बार सच का साथ देने पर भी उसको डर लगता है। यही संशय राम के मन में था ram ki shakti puja kavita में। क्या कहते हैं, दिख जीवन को पाता ही आया विरोध, दिख साधन जिसके लिए सदा ही किया। ऐसी पंक्तियां उसके अंदर मैंने सारी कविता, आप ये मत सोचना कि सर गद्य पढ़ा रहे हो आप, तो मैंने ये सारी कविता देखो, ये रही कविता, पूरी कविता पढ़ानी है, ये वाली लंबी कविता। लेकिन मैं एक बार समझाना चाहता हूं कि ram ki shakti puja का क्या थॉट प्रोसेस है, ram ki shakti puja क्या थॉट प्रोसेस है, क्यों ram ki shakti puja को लिखा गया।
दरअसल शक्ति की उपासना उपासना मात्र नहीं सकी, अंदर की शक्ति को जागृत कराने के लिए किया गया था। निराला के मन में शक्ति की अवधारणा थी, शक्ति की कल्पना मुक्त होने और कराने के लिए जी की जा रही थी। निराला मानव मुक्ति की कविता लिखते थे। जामवान से परामर्श दिलाना ही कविता को नितांत लौकिक धरातल पर लाना है। आइए अब हम इसकी कविता को पढ़ लेते हैं कि क्या है उसके अंदर। रवि हुआ अस्त, ज्योति के पत्र पर लिखा अमर, रह गया राम रावण का अपराजय समर। रवि यानी सूर्य अस्त हो गया है, ज्योति के पत्र पर लिखा अमर, रह गया राम रावण का अपराजय समर। आज का तीक्ष्ण सर विधृत क्षिप्र कर वेग प्रखर, सत सलेस समरणशील नीलभ गर्जित स्वर, प्रतिपल परिवर्तित व्यू भेद कौशल समूह, राक्षस विरुद्ध प्रत्यु क्रुद्ध कपि विषम गुह। ये पंक्तियां हैं साथियों, काफी लंबी ये रचनाएं हैं, ये मैं लगा रहा हूं और आपको ये रचनाएं पढ़नी है। कितने लोग पढ़ेंगे और कितने लोग नहीं पढ़ेंगे, आपको ये चीज कहीं मिलेगी नहीं जो मैं दे रहा हूं। कुछ महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण चीजों को मैं पढ़ाने का प्रयास करूंगा। यहाँ से मैं महत्वपूर्ण चीजों को नहीं पढ़ाऊंगा क्योंकि कविता बहुत बड़ी है।
अर्चना राम की मूर्तिमान अक्षय शरीर, फिर ब्रह्मचर्य रत, ये एकादश रुद्रधन। मर्यादा पुरुषोत्तम के सर्वोत्तम अनन्य, लीला सहचर दिव्य भावधर, इन पर प्रहार करके होगी देवी तुम्हारी विषम हार। विद्या का ले आश्रय, इस मन को दो प्रबोध, झुक जाएगा कपि निश्चित होगा दूर क्रोध। कहे हुए मौन शिव पवन तने में भर विस्मय, तैसा नभ में अंजना रूप का हुआ उदय। बोली माता तुमने रवि को जब लिया निगल, तब नहीं बोध था तुम्हें, रहे बालक केवल। यानी कि उसकी माता राम से कह रही है कि जब तुम उस दिन को याद करो जब तूने सूर्य को निगल लिया था, तब नहीं बोध था तुम्हें, रहे बालक केवल, वे वही भाव रहा तुम्हें व्याकुल रह रहे। तुम तो इतने वीर हो, बचपन में रवि को निगल लिया और वो तो तुम्हारा बचपना था। यह लज्जा की है बात कि मां रहती सह सह, ये महाकाश है जहां वास शिव का निर्मल, पूजते जिन्हें श्री राम उसे ग्रसने को चल। क्या नहीं कर रहे तुम अनर्थ, सोचो मन में, क्या दी आज्ञा ऐसी कुछ रघुनंदन। तुम सेवक हो छोड़कर धर्म कर रहे कार्य, क्या ए संभाव्य हो ये राघव के लिए धार्य। कपि हुए नम्र क्षण में माता छवि हुई लीन, यानी शक्ति माता लीन हो गई। उतरे धीरे धीरे यह प्रभु पद हुए दीन। राम का विष्णानंद देखते हुए कुछ क्षण हे सखा विभीषण बोले, आज प्रसन्न वंदन वह नहीं देख कर जिसे समग्र वीर वानर। भल्लूक विगत श्रम को पाते जीवन निर्धर, रघुवर तीर सब वही तूण में है रक्षित। है वह क्षण है वह वश रण कुशल हस्त, बल वही अमित। है वही सुमित्रा नंदन मेघनाद चितरण, है वही भल्लपति वानेन्द्र सुग्रीव प्रमन। तारा कुमार भी वही महाबल श्वेत धीर, ए प्रतिभट वही एक अरदुद शम महावीर। है वही दक्ष सेना नायक, है वही समर। फिर कैसे ऐ समय हुआ उदय वह भाव प्रहार।
काफी लंबी रचना है ये, यहाँ आप ही को पढ़नी पड़ेगी। अंतिम कुछ चीजें पढ़ लेते हैं हम लोग। जब शक्ति आती है उनसे मिलने के लिए वो पढ़ लेते हैं, जब वो अपनी आंख का वो निकाल कर देते हैं वो पढ़ लेते हैं। यहाँ पर वो निराश हो जाते हैं, राम यहाँ पर निराश हैं कि धिक जीवन को पाता ही आया विरोध, धिक साधन जिसके लिए किया शोध। यहाँ पर निराश हैं। जानकी हाय उद्धार पिया का न हो सका, वह एक और मन रहा जो राम को, राम का जो न थका, जो नहीं जानता दैन नहीं जानता विनय, कर गया भेद वह महावरण प्राप्त कर जय। बुद्धि के दुर्ग पहुंचा विद्युत गति हत चेतन, राम में सज जगी स्मृति हुए सजग पा भाव प्रमन। यह है उपाय उठ कह उठे राम जो मंद्रित घन, कहती थी माता मुझे सदा राजीव नयन राजीव नयन राजीव नयन। अब राम को याद आया कि माता उसको राजीव नयन कहती थी क्योंकि उनके नयन कमल के फूल के समान हैं। दो नील कमल है शेष अभी, दो नील कमल है शेष अभी, यह पुष्प चरण पूरा करता हूं देकर माता एक नयन। अपनी आंख का निकाल कर शक्ति के चरणों में समर्पित करने वाले ही है राम। आगे क्या होता है, कहकर देखा तूणीधर, तूणीधर का मतलब है तीर का आगे का नुकीला हिस्सा। कहकर देखा तूणीधर ब्रह्मास्त्र रहा झलक, ले लिया हस्त लक लक करता वह महाफलक, ले अस्त्र वाम कर दक्षिण कर दक्षिण लोचन, ले अर्पित करने को उद्दत हो गए सुमन। सुमन यानी पुष्प अर्पित करके आंख को चढ़ाना चाहते थे। जिस क्षण बंद गया बेधन को द्रग दृढ़ निश्चय, जब राम ने इस चीज का निश्चय कर लिया, कापा ब्रह्मांड हुआ देवी का त्वरित उदय। और जैसे ही शक्तियों, जैसे ही साथियों उन्होंने राजीव नयन अपनी आंख को निकालने का प्रयास किया और शक्ति जी वहां क्या हो जाती हैं, शक्ति जी का उदय हो जाता है। साधु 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 साधक धीर धर्म धन धन राम, ये आवाज आती है कि साधु साधु साधक धीर धर्म धन धन्य राम, कह लिया भगवती ने राघव का हस्त थाम। जैसे ही वो आंख निकालने के लिए लगे, ये सब साधु साधु कहते हुए शक्ति ने राम का हाथ पकड़ लिया।
देखा राम ने सामने थी दुर्गा भास्कर, वाम पद असुर स्कंद पर रहा दक्षिण हरि पर। ज्योति मरिय रूप हस्त दस विविध अस्त्र सज्जित। यहाँ पर यहाँ पर शक्ति शक्ति के रूप का वर्णन है कि किस प्रकार से ज्योति के समान उनके दसों हाथों में अलग अलग शस्त्र लिए हुए थे। मंद स्मित मुख लख हुई विश्व की श्री लज्जित है दक्षिण में लक्ष्मी सरस्वती वाम भाग, उसके दक्षिण में लक्ष्मी है, बाएं भाग में सरस्वती है। दक्षिण गणेश कार्तिके, बाएं रण रंग राग, मस्तिष्क पर शंकर, पद चिन्हों पर श्रद्धा भर, श्री राघव हुए प्रणत, यानी प्रणाम किया और मंद स्वर उन्होंने किया वंदन। देवी का उन्होंने वंदन किया और कहने लगे, देवी यहाँ पर कहने लगी राम से अंतिम समय पर, होगी जय होगी जय हे पुरुषोत्तम नवीन, कहे महाशक्ति राम के बदन में हुई क्या भर रामचंद्र जी। ये थे साथियों अंतिम कुछ लाइनें जो ram ki shakti puja के हमने पढ़े हैं कि होगी जय होगी जय हे पुरुषोत्तम नवीन, कहे महाशक्ति राम के बदन में हुई। काफी बड़ी कविता है, ये आपको पढ़नी है। इसका अर्थ सहित पीडीएफ में लगा रहा हूं, इसके अर्थ सहित पीडीएफ आपको पढ़ना है। कल वाली रचना का अर्थ पढ़ा आपने, जो मैंने कल आपको जो रचना जूही की कलीर ये सब पढ़ा है उसका अर्थ पढ़ लिया? देखो इतनी बड़ी व्याख्या के नोट्स नहीं बनते हैं, लेकिन आपको नोट्स क्या बनाने थे? ram ki shakti puja कैसे बनाने थे? ram ki shakti puja निराला ने लिखी, कब लिखी? 1936 में लिखी। कितने खंड हैं? ग्यारह, ग्यारह खंड हैं। एक इसमें छंद है अलग से, छंद शक्ति पूजा छंद, उसका उन्होंने निर्माण किया। ऐसे छोटी छोटी चीजें आपको इसके बारे में लिखनी है, ना कि इसका आपको अर्थ लिखना है। नोट्स में अर्थ लिखने की आवश्यकता नहीं है। छोटी छोटी चीजें लिखनी है जो मैंने आपको आरंभ में बतलाई थी ना, जो आरंभ में जो पढ़ाई थी, ये देखो, ये पढ़ाई थी, ये पढ़ाई थी मैंने आपको आरंभ में ये थी कि ram ki shakti puja अपने युग के सत्य को स्थापित करती है।
मैंने आपको ये पढ़ाया था 23 अक्टूबर 1936 को इसकी रचना हुई थी। इसका प्रकाशन हुआ था भारत पत्र में स्टार्टिंग में, लेकिन वो गुम हो गया, इसलिए अनामिका उसकी अंतिम प्राप्ति होती है। मैंने ये भी लिखा दिया, इसमें कुल संख्या 11 है, अनुच्छेदों की कुल संख्या 11 है। इसमें टोटल 312 पंक्तियां हैं। इसमें शक्ति पूजा नामक छंद, ये जो मोस्ट है ये सारा, ये चीजें नोट करनी थी, इनको नोट्स में लिखना था, इन सब चीजों को नोट्स में लिखना था। और बताइए, चीजें समझ तो आ रही है ना ये चीजें, ये, क्योंकि ये चीजें आप पहली बार पढ़ रहे होंगे, पहले आपने पढ़ाई नहीं की होगी, इस तरह डीप आपने नहीं पढ़ा होगा, अब आप पहली बार इनको पढ़ रहे हैं, आपका क्या मत है इसको लेकर? है भाई गुरुजी मैं आपसे कुछ पूछना चाहता हूं। अनु बोलो, बोलो अनु बोलो। सर बेबी गर्ल क्या कर रही है? सृष्टि बेबी गर्ल अभी यहाँ नहीं है और वो अपनी नानी के घर है समय, तो वहीं मस्ती कर रही है, अटकेलियां कर रही है। हम तो उसको व्हाट्सएप वहाँ देखते हैं, रील वगैरह बना देती है मैडम। आपको समझ तो लग रहा है ना ये चीजें जो मैं आपको कल मैंने आपको जूही की कली से पढ़ाई थी, ये सब चीजें समझ तो लग रही है ना आपको निराला की। अब हाँ आशीष एक काम करना, कई चीज हमसे छूट गई है आशीष, कई चीज हमसे छूट गई है, उनको नोट करके रखना। मैं क्या कर रहा हूँ, क्लास ऐड करवा दूंगा, एक दो क्लास ऐड करवा लूंगा बीच में, फिर हम जो नाटक बचे हैं उनको भी कंप्लीट कर लेंगे, क्योंकि वो बीच में एक दो छुट्टी हो गई थी ना, इसलिए चीजें छूट गई थी। सविता लेट मत आया करो, नमस्ते। अब जब क्लास खत्म होने को है जब तो आप लोग आते हो। गुनगुनी आने वाली है कुछ दिनों में, चार पांच दिन में अब गुनगुनी आ जाएगी, आ जाएगी, बहुत जल्द आने वाली है। मैं भी बिजी था।
बिल्कुल सही कह रहे हैं सृष्टि आप, ये बात बिल्कुल सही कह रही हैं, बिल्कुल बिल्कुल ये बात तो सही है। अब हम क्या कर रहे हैं, एक काम कर रहे हैं एक तारीख से, क्योंकि यार मार्च का महीना ना बड़ा वैसा महीना होता है जिसमें कुछ फाइनेंशियल चीजें भी करनी होती हैं, थोड़ा दबाव का महीना होता है, ये हर किसी के लिए होता है। तो इसमें एक तो छुट्टी काफी हो गई मुझसे। अब हम अप्रैल में ना कुछ नया कर रहे हैं। अप्रैल में एक तो मैं टाइम फिक्स कर रहा हूँ यार, पेपर वन हमको पढ़ लेंगे, पेपर वन जो है ना हम पढ़ लेंगे दस बजे से, ये पेपर वन हो जाएगा। और जो hindi sahitya है हमारी, ये हम पढ़ लेंगे साढ़े बारह से, दो क्लासेज, और कुछ क्लासेज यूट्यूब पर कर दूंगा, ऐसे हमारा रिवीजन भी हो जाएगा। सर इतना पंक्ति याद नहीं रहती है एग्जाम में, इतनी पंक्ति याद नहीं करनी बेटा निशा आपको, सिर्फ एक खाका रहना चाहिए दिमाग में। जैसे कल हमने, कल हमने क्या पढ़ा, कल हमने जूही की कली पढ़ी, तो हमको एक एक पंक्ति थोड़ी ना याद करनी है कि जूही की कली की हमने एक एक पंक्ति याद कर ली ना, हमको जूही की कली की पंक्ति याद करने की जरूरत थोड़ी ना है। बस हमको एक और खाका तैयार करना है कि यार जूही की कली में क्या था, ये थी जूही की कली, ये कल, कल हमने पढ़ी थी जूही की कली, आपको पता है ना। तो एक आइडिया रहना चाहिए कि क्या है उसके अंदर, कैसे नायक था, नायिका ने ध्यान नहीं दिया, नायक गुस्सा हो गया और नायक ने एकदम जोर से फटकार लगा दी। सुकुमार सुंदर सुकुमार दे झकझोर डाली, फसल दिए गोरे कपोल गाल, चौक पड़ी युवती चकत चितवन चारों ओर, परे हे प्यार की सेज के। तो ये सब चीजें हमको एक आइडिया होना चाहिए कि यार ये जो पंक्ति है ना, ये है हमारी जूही की कली की, और जूही की कली जो रचना है वो कहाँ लिखी गई। इसी तरीके से आपने सरोज स्मृति को मैंने पढ़ाया था, अब आपको पता लग गया होगा, सरोज स्मृति को पता लग गया कि यार निराला की जो व्यक्तिगत लाइफ थी ना, वो कितनी डरावनी थी, कितनी गरीबी में निराला जी जी रहे थे। उनकी बेटी के अट्ठारह साल की उम्र में ही मृत्यु हो जाती है। वो सारी चीजें हमको एक खाका हमारे दिमाग में हो गया, हमको हर चीज रटने की जरूरत नहीं है, ये ऑटोमेटिक हमको याद आ जाएगी। सर नाटक के कथन कैसे पढ़ें, इसके लिए तो आपको पूरा नाटक पढ़ना पड़ेगा विशाल।
अंजू सर पेपर वन पढ़ाते हैं। मैं पेपर वन और हिंदी दोनों पढ़ाता हूँ बेटा। मैं पेपर वन भी पढ़ाता हूँ और हिंदी भी पढ़ाता हूँ। मैं पेपर वन भी पढ़ाता हूँ, मैं ऐसा नहीं है कि पेपर वन के लिए आपको कहीं भटकना पड़ेगा। मैं पेपर वन भी पढ़ाता हूँ और हिंदी भी पढ़ाता हूँ। मेरा ये सिद्धांत है कि आप अगर मुझसे पढ़ रहे हो तो सब कुछ आपको यहीं प्राप्त होना चाहिए। ऐसा नहीं कि आपसे मैं कह दूं कि यार फलाने टीचर से ये पढ़ लो, फलाने टीचर, ना ना ना, ऐसा नहीं है अपने साथ। अपन जब पढ़ेंगे मिलकर पढ़ेंगे, एक साथ पढ़ेंगे। आज क्लास में बस इतना ही रखेंगे साथियों। अब हम मिलेंगे आपसे मंडे को क्लास में। प्लस की क्लास अब मंडे को होगी, है ना। संडे की और सैटरडे की छुट्टी है। वैसे सैटरडे की छुट्टी नहीं रखता हूँ, बट कल है, है ना। और अब मंडे को मिलेंगे। जब तक आप इनका सबका रिवीजन कर लीजिए। सर एमपी सेट का फॉर्म मैंने भी भरा है, कोई दिक्कत नहीं है, एग्जाम दो आप। नेट, नेट पास कर लो, सेट की तो बेटा वैसे जरूरत ही नहीं है। अगर नेट पास हो गया तो वैसे ही कल्याण हो जाएगा। Okay, thank you so much for coming, love you all, ख्याल रखो अपना। Thank you, thanks for coming.